हरो गाईज, वेलकम दो स्टाडिजेस्ट, दे वल्ल आफ एडुकेशनल सलुशन्स, स्टाडिजेस्ट एक ऐसा यूनिक प्लाटफर्म है, जहां पे आपको हर एक टाइप आफ एडुकेशनल सलुशन्स प्रवाइड किया जाता है, चाहिए आपका कम्पेटिव पॉइंट आ अब बात करें, तो हर एक टाइप का एडुकेशनल सलुशन्स अपको आपका स्टाडिजेस्ट में एक ही प्लाटफर्म में प्रोवाइड किया जाता है, तो आज हम लोग बात करेंगे आपका कम्पेटिव पॉइंट आफ यू का एवरेज, जो हम लोग इसके पहले डिसक् से, हम लोग definitions देखे थे, uses देखे थे, average का, तो आज हम लोग और थोड़ा कुछ properties देखेंगे, कि average में कैसे, क्या-क्या properties आता है, average में क्या-क्या फर्क परता है वो properties से, और हम लोग कुछ examples हम लोग discuss करेंगे इसी class पर, तो चलिए, शुरू करते है, average हम लोग का competitive point of view से, त continue, continuation class of the average, तो चुनू करने से पहले एक पर मैं फिर से बता देता हूँ आपका, जो हम लोग का channel है, यहाँ पर आप subscribe कर सकते है, जो strategy of competitive, strategist का, तो यहाँ से आपको क्या फायदा यह रहेगा, कि आपको कोई VC type का video आया, तो आपको notification से पहले मिल जाएगा, आप like कर सकते है, facebook feature है, आप लोग का logo है, ऐसा दिखता है, तो देखके है आप telegram channel को join कर सकते है, और हम लोग का community join कर सकते है, WhatsApp पे जो नीचे दिया है, तो यह सब community join करने का आपका कुछ यह फायदा रहेगा, कि आपका वो directly जो प्रिवेस यह questions paper है, जो PDF notes है, study notes है, या आपका मान लीजे, doubts है one-to-one basis पे आपका यहाँ पे clear हो जाता है, तो हम लोग का community join करना ना भूले, ऐसा दिखता है हम लोग का YouTube channel का page है, ऐसा दिखता है, हम लोग का Facebook page है, ऐसा दिखता है, तो please follow us on our community, चलिए शुरू करते हैं, हम लोग का जो आप properties है, यहाँ से continue करेंगे, हम लोग पहले तीन properties देखे थे, तो आज हम लोग का fourth properties है, यहाँ पे दिया है, if each observation is divided by a, the average of this observation also divided by a, ठीक है, आप यह जो मैं बोल रहा हूँ, आपको believe काने का जरूरत नहीं है, हम लोग practically देखेंगे, practically किया हो रहे, तो देखें, हम लोग previous example पे लिए थे, तो वो previous example यहाँ पे देख रहेते है कि माल लिजे, एक number है 30, जरा है 20, फिर है 60, फिर है 10, ठीक है, तो इसका होगी आपका कितना 60, 70, 80, 90, 100, 90, 120, 120 by 4, यह था कहा है, पर चार number है, दोनों सबका 120 है, तो यह हो जता है, आपका 30, 30 हो रहा था न, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, divide by a, तो हर एक को माल लिजे, हम लोग 2 से divide कर रहे, हर एक इसको 2 से divide कर रहे है, तो इसका यह बन जा रहा है, 30 को 2 से divide करेंगे, तो 15, 20 को 2 से divide करेंगे, तो आपका बन जाएगा 10, 60 को 2 से divide करेंगे, तो आपका बन जाएगा 30, और 10 को 2 से divide करेंगे, तो आपका बन जाएगा 5, तो यहाँ पे होगा 30, 10, 40, 55 65 60 तो यहां पर बन गया 60 आप 60 को 4 से डिवाइड करेंगे तो यहां पर आपका कोई भी observation, individual observation में आप कोई भी action करते हो तो वो आपका average में जलगता है क्योंकि average equal distribution है equal distribution है सब में तो वो जो आप करोगे observation में जो भी आप करोगे plus minus multiply divide वो आपका average में भी देखने को मिलेगा तो यह था हम लोगा fourth property चले आगे देखते है यहापे देखिए यह वाला property दिया है if there is an n consecutive odd numbers then we find the difference between the highest and lowest number then it will be n minus 1 by 2 आगर माल लिजिए कोई बड़ा number है यह चार कोई भी एक बड़ा consecutive number है कोई भी माल लिजिए एक example माल लिजिए odd number आपका माल लिजिए 357 और 9 ठीक है 357 और 9 यह odd number है odd or even number जो है देख जानने के लिए हम लोग का जो number system chapter है वहाँ पे देख लीजिए तो यहाँ पे आपका odd number है 357 और 9 तो यहाँ पे हम लोग देखा है अब पूछा गया है n consecutive what consecutive है एक के बाद एक है ठीक है तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग दिया गया है the difference between the highest and lowest number will be n-1 by 2 तो यहाँ से अगर highest and lowest का कर सकते है हम लोग 9-3 ठीक है 9-3 करेंगे तो यहाँ से आपका आज जागा 6 मगर यह formula दिया है अगर n-1 into 2 तो यहाँ पे देखें n क्या है 4 number दिया है तो आपका कितना n consecutive what numbers मतलब 4 है आप है 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पे n का value 4 आ गया 4-1 into 2 हो जाएगा अगर 3 into 2 आपका 6 हो जाएगा तो जो difference है यह देखें यहाँ से आपको यह formula किसे भी directly आप निकाल सकते है अगर आपका consecutive दिया है तो odd का consecutive दिया है कि odd में consecutive ऐसा होता है मानली जे बड़ा number दे दिया 1000 ऐसा कुछ दे दिया है तो वहाँ पर भी आप easily आप कर सकते है consecutive अगर दिया है दस नमबर दिया है 24 नमबर दिया है या 80 नमबर दिया है मानली जे 500 नमबर दिया है consecutive 500 नमबर और नमबर से दिया है 500 आप 499 में इंटो 2 आपका answer हो जाएगा तो easy है तो यह एकदम छोटा-छोटा में तो आपको लगेगा कि ऐसे ही निकल जाएगा कम बगर बड़ा में आपका थोड़ा दिक्कत आने वाली है इसलिए formula एकदम practice कर लिजए ताकि आपका नंदर बैठ जाए और exam में देखते ही आप यह solve कर दो तो चलिए यह था हम लोग का fifth property आगे बढ़ते है आगे हम लोग देखेंगे और एक property यहाँ पर है हम लोग का जो आप लोग और देखेते हैं यहाँ इवेन में देखेंगे इवेन में भी वही formula है इवेन में भी दिखा देता हूं मल लीजे मल लीजे इवेन का है 2, 4, 6, 8 ठीक है 2, 4, 6, 8 यहाँ पर दोनों का difference अपर हाएस्ट और लोएस्ट का difference यहाँ पर आगे आपका 8-2, यहाँ पर 6 यहाँ पर था तो यहाँ पर formula बताता है n-1 इंटो 2 है न, यहाँ पर देखें कितना है 1, 2, 3, 4, 4 नमबर दिया तो 4-1 इंटो 2 कहने का मतलब है 3 इंटो 2 equal to 6 तो यह जो 6 है यहाँ पर आपका जो highest और lowest नमबर है उसका आपका जो difference है वो आपका 6 हो जाएगा तो ऐसे अगर ज्यादा नमबर आपको दिया रहेगा 500 नमबर दिया है consecutive 500 नमबर दिया है 799 नमबर आपको दिया है या 735 नमबर दिया है 946 नमबर आपको दिया है तो इसी में आपका फॉर्मूला लगा के आपका डिफेंस क्या आएगा ठीक है तो यह था आपका concept of average का कुछ properties था average में हम लोग देखे कि कैसे आपको plus minus कोई भी action कर रहे हैं तो average में कैसे फरफ का रहा है फिर हम लोग देखे कि consecutive numbers में हम लोग कैसे easily आपका difference निकाल सकते हैं तो आप इडिफेंस का भी बोलेगा कि average निकालो फिर वहाँ भी कर सकते कुछ भी कुछ भी पूछ सकता आप link करके आप निकाल सकते आपका basic clear होना ज़रूरी है बस हम लोग का motto होई है basic up का clear हो जाए तो उमीद करते हैं कि आपको फूल आपका clear रहेगा तो नीचे में comment करके बताइए कोई doubt रहेगा वही आप पूछ सकते हैं नीचे में ठीक है चलिए अभी हम लोग देखेंगे कुछ properties मालब कुछ examples जो कि previous year paper में आ सकता है मालब आ चुका है और next आपका exam में भी पूछने का बहुत बहुत जादा chances है तो इसी टाइब का questions लेके हम लोग आगे बढ़ेंगे first question आपको दिया है 9 persons went to a hotel for taking their meal 8 of them spent मालब 9 persons है 9 जन total है 9 जन total है यहाँ पे hotel है मालली जी यहाँ पे a hotel है ऐसे hotel है hotel में गया यह ठीक है आप क्या बोला है खाने के लिए गया है आट जन है इन में से 9 जन में से जो 8 और एक बंदा जो आफ जन जो है वो पुरी-पुरी क्या करता है आपका 12 रुपया spend करता है खाने में हर एक meal में 12 रुपया spend एक ज़न्ट जो है यह जो एक बंदा है 9th यह जो एक बंदा जो बज गया है 9th जो है 9th तो यह जो बंदा है यह क्या कर रहा है इसका जो average है इसका जो average है आपका average से यह 8 रुपे ज्यादा आपका यह spend करता है आप बोला है what is the total money spent by them अब पुड़ा यह सिनारियो का बोल दिय आपका यह बन जाता है तो इसके लिए हम लोग निकाल सकते हैं पहले तो निकालना पड़ेगा average average कितना दिया है देखिए 8 बंदा जो है आपका 12-12 रुपया equally कर रहा है तो average यहाँ पर देखे आप directly आप बोल सकते 12 है कि नहीं यह 12-12, 12, 12 यह 12 यूश कर रहा है 12 दे रहा है, spend 12 रुपीज each बोला है 12 रुपीज ही तो आपका 12 यहां से देखने से average हो गया था है तो नौव बाला जो बंदा है फाल्रा ना 9 बंदा क्या करता है 12 PLUS 8 क्योंकि यह जो average बन रहा है तो average होगे ना यह आपका हो जाएगा नौ जना आट जन तो आपका 12 रुपिया करता है 12 इंट टॉइट प्लस आपका जो 9 बंदा है वो करता है 20 रुपिया यह आपका total बंजाएगा 1280 आपका हो गया 96 प्लस 20 तो 116 जो रुपिय है यह आपका हो जाएगा total money spent by each of them मैंने टोटल जोड़ी स्वाल आपको बैंकिंग में या से में देखने को मिलता है आपका सवाल समझ में आगया होगा कैसे आपको solution करना है तो एक्जाम में इसी टाइब का सवाल आपको देखते हैं आप कर लोगे ठीक है तो चलिए आगे बढ़तें next नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि वो of the three numbers second is twice the first number and also the thrice the third number आप first number मान लेते हैं x है ठीक है first number जो दिया नहीं है x है second number यह first हो गया second जो number यह बोला गया है second is twice the first number वाथब 2x ठीक है 2x हो गया आप बोला है also thrice the second number third number हम लोग लिख सकते है कि thrice बोला है तो यहाँ पर यहाँ जोली चारी 2x वाई 3 thrice हो गया THIRT number का thrice time यह हो गया मतनल आप यहाँ पर काने के माने का मतलब है THIRT number अगर हो गया 2x वाई 3 तो second number हो गया thrice 3 times of 2x वाई 3 कट गया तो 2x हो गया तो यह यार रहा है, तो हम लोग लिख सकते है 2x x 3 लिख सकते हैं, तो तीनों नमबर हो गया, आपका x, 2x और 2x x 3, ठीक है, यह तीनों नमबर हो गया, आप बोलाए, average of 3 number is 44, average कैसे निकालते है, total निकालते है, total by number of observation, यह हो गया आपका average, यह आपका दिया है, आपका 44, कहने तो आपका total निकल जाएगा यह total हो गया तो यहां से हमें लोग करेंगे 3 नीचे आजाएगा common तो आपका यहां पर हो जाएगा 3x आपका यहां पर हो जाएगा 6x और यहां पर हो गया 2x तो आपका 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11x by 3 यह आपका total sum हो गया आप average दिया है 44 यहां पर आप देख सकते हैं इजील यह कट जाएगा 11, 4 is a 44 तो x यहां पर आपका हो जाएगा 36 है ना आप 4 into 3 into 3 इस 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 ना इन 4 36 36 आपका यहां से x निकल गया आप क्या बोला गया है हाइस नमबर निकाले हाइst नमबर दीखिए यह तो आप डिवाइड हो जा रहे हाइस नमबर तो यह नहीं है इससे यह दूखना बन रहा है तो ये भी हाइस नमबर नहीं है तो हाइस नमबर आपका second number बन जा रहा है हाइस नमबर हो गया आपका 2 x कहना का मतला है 36 into 2 72 आपका यहाँ पर answer हो जाएगा 72 जो होगा आपका largest नमबर होगा जब आप यह जो average करने के बाद आपका जो यह आएगा आपका 3 नमबर से उसमें से सबसे बड़ा नमबर होगा 72 तो पहला आएगा 36 फिर 72 आएगा फिर 3 जो नमबर आएगा 72 बाइगा 72 बाइट यह करेंगे सबसे बड़ा नमबर यहां में से आपका हो जाएगा 72 तो ऐसा टाइप का सवाल आपको एक्जाम में देखने को मिलेगा तो मैं उम्मीद करता हूं कि इसी टाइप का सवाल आपको मिला तो आप इसली calculate कर पाओगे आपका कोई भी doubt नहीं रहेगा और आप इसली स्कोर करके अब flying color के साब pass कर जाओगे एकजाम चले next सवाल देखते हैं next सवाल है यह भी अच्छा सवाल दिया है कि the average weight of a b c is 45 average weight of a b c is 45 देखिए यहां पर क्या होता है maximum candidates क्या करते है directly यह ले ले लेते हैं ठीक है यहां पर देखिए weight उचा है यहां पर बात है हम लोग यह बैदे ग गलती होता है कि देखिए यहां पर हम लोग direct ले ले लेते हैं कि a plus b plus c is 45 दिया हुआ है फिर आपको दिया है कि a plus b आपका जो weight है यह आपका दिया है 40 और b plus c आपका weight दिया है 43 तो यहां पर हम लोग कुछ चीज भूल जाते हैं वो मैं अभी गलती करके यह wrong है यह wrong approach है ठी आपको यहां पर यह correct होगा correct approach मैं यहां पर बताऊंगा तो यह आपम लोग क्या करते हैं a plus b plus b plus c directly हम लोग लिखते है 40 plus 43 आपका होगा 83 83 फिर आपका यहां से हो गया यहां पर देखिए ऐसे लिख सकते a plus b plus c plus b यहां के यह आपका दिया है 45 और यहां पर 83 equal to तो b आपका यहां से हो जाएगा 83 minus 45 मतलब यहां पर आपका हो गया 5 और यहां पर हो गया आपका 8 और यहां पर हो गया 45 to 38 38 आपका यहां directly आपका एक option दिया रहेगा वहां पर 38 मारोगे टिक और आपका वहां पर answer गलत हो जाएगा और आपका negative marking जो है वो भी हो जाएगा मतलब आपको एक number मिला भी नहीं और पीछले से 0.33 आपका minus भी हो गया तो ऐसा नहीं करना है यहां पर main चीज जो है हम लोग भूल जाते है वो है यहां पर average दिया है average दिया है यह average है तो क्या करेंगे correct method जो है a plus b plus c का average weight है 45 कहने का मतलब इसका भी 45 इसका भी 45 और इसका भी 45 मतलब average by 3 यह होगी आपका answer तो आप यहां से a plus b plus c करेंगे तीनों का weight आपका हो जागा 45 इंडू 3 कहने का मतलब है 135 यह 135 आपका होगा total weight आपका होगा 135 आप यहां पर दिया है sorry guys यहां पर आप दिया है कि a plus b a plus b का हो गया 40 यह भी average है तो a plus b आपका हो जाएगा यहां पर 80 और b plus c का का अपका दिया है, यहां पे दिया है 43 by 2, तो B plus C का आपका हो जाएगा, 43 हो गये, 86, तो total आपका यहां से करेंगे A plus B plus B plus C, यह करेंगे 80 plus 86 मतलब हो जाएगा 166, ठीक है? आप यहां पे A plus B plus C प्लत्य हो बेटा देंगे, A plus B plus C plus B, ऐसे लिख सकते हैं तो 166, तो a plus b plus e का value क्या है आपका यहां से निकल गया 135 ठीक है तो b का यहां पर हो जाएगा 166 minus 135 आपका हो जाएगा 31 31 आपका हो जाएगा तो यहां से करेंगे 38 यह गलत हो गया 31 करेंगे तो यह साइड हो जाएगा तो यह चीज आपको exam point of view हम लोग जब वहां पर बहुत speed में calculate करते हैं तो maximum time में हो चुका है कि जो candidate लोग है वो क्या करते हैं यह average नेला भूली जाते हैं average लेना वो भूल जाते हैं तो क्या होता है यहां पर 38 निकाल लेते answer मार के आ जाते हैं यहां पर negative है तो फिर बोलते है selection नहीं हुआ यह नहीं हुआ तो यह थोड़ा ध्यान रखना है आपको examination point of view की average दिया है तो यहां से आपका answer आपको समझ मागिया होगा कैसा है क्या है क्या है क्योंकि total average दिया ABC का हम लोग पहले लिए total weight निकाल है ABC का आपका total आ गया 135 फिर A और B का average दिया है 40 वहां से total A और B का निकल गया 80 और B और C का दिया है 43 वहां से total उसका निकल गया 86 आप total दोनों equation का हम लोग अगर addition कर रहें A प्लस B प्लस B प्लस C अब निकल गया 166 तो हहां से क्या कर सकते है A प्लस B प्लस C का value 135 बठा दिया और B हहां से calculate हो गया 31 तो 31 हो गया 31 kg आपका हो गया आपका average 31 kg आपका answer हो गया तो ऐसे type का आप गलती भी करते हैं और exam में हम लोग का marks नहीं आते हैं तो हिबा करके यह गलती मत कीजिए और इस type का सवाल आप practice कीजिए ताकि आप देखते ही इसको click करें मगर सही जो correct है वो click करें आपको दिमाग में तो चलिए आज के बस लिए बस इतना ही मैं उम्मिद करते हूं आज का जितना भी class में जितना भी topic पढ़ाया गया आपको जितना भी sums आपको दिखाया गया आपको समझ में आ गया होगा आपको अच्छा लगा तो यह आपको class को like कर दीजिए नीचे comment करके बताइए आपक है next class में with some more questions or some more varieties of question of average के साथ तब तक के लिए goodbye and take care